एक icchadhari naagin अपनी दो बेटियों नयनतारा और तेजस्वी के साथ जंगल में रहती थी। एक रोज वो उनके लिए दूध लेने जाती है, तभी सड़क पर एक तेज रफ्तार गाड़ी आकर उसे टक्कर मार देती है और उसकी मौके पर ही मौत हो जाती है। माँ, तुम हमें छोड़कर क्यों चली गई? अब हमारा क्या होगा माँ? <laughs> दोनों बेटियाँ बहुत रोती हैं। वो जंगल में अकेली रहती थी, इसलिए वो फैसला करती हैं कि वो अब इंसानी रूप लेकर इंसानों के बीच में रहेंगी। काफी तकलीफों के बाद पढ़ लिख कर दोनों एक ही स्कूल में टीचर लग जाती हैं। नयनतारा बहुत ही अच्छे स्वभाव की थी, लेकिन तेजस्वी लालची, घमंडी और चिड़चिड़े स्वभाव की थी। चलो सभी बच्चे अपनी अपनी किताबें निकालो, लेकिन उससे पहले मुझे ये बताओ, कल जो मैंने तुम सबको हजार हजार रुपए लाने को कहा था, वो तुम सब लाए हो कि नहीं? और हाँ, ध्यान रहे, इस बारे में किसी को भी कुछ पता ना लगे। ये लीजिए मैडम।
मैडम, ये मेरे हजार रुपए।
रूही, अब तुम लाओ। मैडम, मैं नहीं लाई। मेरे पेरेंट्स ने मुझे पैसे देने से इनकार कर दिया। उनका कहना है कि वो फीस समय पर भर देते हैं और जरूरत की हर चीज लाकर दे देते हैं, तो फिर पैसों की क्या जरूरत है? मैं कुछ नहीं जानती, चाहे तुम उनसे झूठ बोलो, मार खाओ या चोरी करो, लेकिन मुझे पैसे चाहिए मतलब चाहिए। इसके बाद तेजस्वी उसकी खूब पिटाई करती है। सब बच्चे डर के मारे किसी से कुछ नहीं कहते। बच्चों से लिए हुए पैसों से तेजस्वी शाम को शॉपिंग करके घर लौटती है। तेजस्वी, इतनी सारी शॉपिंग आखिर कहाँ से आए तुम्हारे पास इतने पैसे? अभी तो सैलरी भी नहीं आई, फिर इतना खर्चा तुमने कहाँ से किया? तीन दिन पहले भी तुमने एक महंगे से होटल में खाना खाया था। हाँ तो अपने पैसों से खाया था, और मेरी मर्जी मैं जो कुछ करूं। तुम मेरी बड़ी बहन हो, माँ नहीं, इसलिए ये सब लेक्चर देने की कोई जरूरत नहीं है। मुझे अपनी जिंदगी बहुत अच्छे से जीनी है, समझी? और ये सब खर्चे मैं अपनी सेविंग से कर रही हूँ। तेजस्वी की बातों पर नयनतारा को भरोसा नहीं होता और वो उस पर नजर रखना शुरू कर देती है। उधर स्कूल में सभी बच्चे भी तेजस्वी के बार-बार पैसे मंगवाने और उसके बुरे स्वभाव के चलते उससे दुखी हो चुके थे। पूरे स्कूल में सबसे बुरी तेजस्वी मैडम है। प्रैक्टिकल के थर्टी नंबर इनके हाथ में क्या है? ये तो हमें ब्लैकमेल ही करे जा रही है। हमें तेजस्वी मैडम की शिकायत प्रिंसिपल मैडम से करनी ही होगी। तभी वहां नयनतारा आ जाती है और वो उनकी सब बातें सुन लेती है। बच्चों, तुम चिंता मत करो, वो मेरी बहन है, मैं उसे सब समझा दूंगी, लेकिन तुम प्रिंसिपल मैडम से कुछ मत कहना। हम्म? घर आकर वो अपनी बहन से कहती है, तेजस्वी, मैं नहीं जानती थी कि कुछ पैसों के लिए तुम इतनी गिर जाओगी। तुम आज के बाद बच्चों पर अत्याचार नहीं करोगी और ना ही उन्हें ब्लैकमेल करोगी।
ये मेरी ज़िंदगी है और इसे मुझे कैसे जीना है ये मैं अच्छे से जानती हूँ। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। एक रोज तेजस्वी स्कूल जा रही थी, तभी उसकी टक्कर एक बूढ़ी औरत से होती है। वो बूढ़ी औरत तेजस्वी से कहती है, मैं जानती हूँ, तुम एक icchadhari naagin हो। हाँ, लेकिन आपको कैसे पता? क्योंकि तुम्हारी माँ मेरी बहुत अच्छी दोस्त थी और तुमसे भी वही खुशबू आ रही है जो उसमें से आती थी। लेकिन तुम यहाँ इंसानों वाली ज़िंदगी क्यों जी रही हो, जहाँ तुम्हें दो वक्त की रोटी के लिए भी नौकरी करनी पड़ती है? तुम तो आराम से रानी वाली ज़िंदगी जी सकती हो। वो कैसे? नागिनों की रानी बनकर तुम सबके ऊपर राज करोगी, हुक्म चलाओगी, सोना चांदी नागमणि सब तुम्हारे आगे पीछे रहेंगे। हाँ। तेजस्वी के मन में लालच और भर जाता है और वो कहती है, इसके लिए मुझे क्या करना होगा? मुझे रानी बनना है, सबके ऊपर राज करना है, इसके लिए मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ। इसके लिए स्कूल से दस लड़कियों को लाकर उनकी बलि देनी होगी, जिससे तुम्हें नागमणि हासिल हो जाएगी। तुम एक स्कूल टीचर के साथ एक नागिन भी हो। जब तुम नागिन स्कूल टीचर बन जाओगी तो सब बच्चे तुमसे डरेंगे और तुम उनको डसकर उन्हें बेहोश कर सकती हो। तेजस्वी स्कूल पहुंचकर अपनी क्लास में पहुंचती है और नागिन रूप में आ जाती है। उसे देख सभी बच्चे घबरा जाते हैं। <laughs> हमारी मैडम एक नागिन है। <laughs> नहीं नहीं, हमें कुछ मत करना मैडम। <laughs> सभी बच्चे बहुत रोते और गिड़गिड़ाते हैं, लेकिन तेजस्वी उनकी एक नहीं सुनती और दस लड़कियों को डसकर उस बूढ़ी औरत के पास ले जाती है, जहां वो नागमणि की तलाश करने लगती है। उधर स्कूल में हंगामा मच जाता है। सब बच्चों के पेरेंट्स स्कूल में हंगामा कर देते हैं। ये तेजस्वी कहाँ गई? कहीं ये सब उसी का किया धरा तो नहीं? अगर किसी को पता चल गया कि हम नागिन टीचर हैं तो पता नहीं ये सब क्या करेंगे। नयनतारा तेजस्वी को ढूंढती हुई वहां से निकल जाती है, तो वहीं तेजस्वी अपनी इच्छा शक्तियों से नागमणि को ढूंढ लेती है और उस बूढ़ी औरत को लाकर दे देती है। लाओ लाओ, इसे मुझे दे दो, अब देखो मेरा कमाल। वो बूढ़ी औरत नागमणि की मदद से तेजस्वी को कैद कर लेती है। ये ये आपने क्या किया? तेरी माँ ने कभी मुझे ये नागमणि नहीं दी, लेकिन आज उसकी बेवकूफ नागिन टीचर ने ये मुझे लाकर दे दी। अब मैं इसकी सहायता से कितनी शक्तिशाली हो जाऊंगी। तुम्हारे कहने पर मैंने इन बच्चों के साथ इतना गलत किया है, इन्हें मौत के मुंह में ले आई। आज इन सब की जान मेरी वजह से खतरे में है। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। वो बूढ़ी औरत उन सब लड़कियों की बलि देने ही वाली होती है कि तभी नयनतारा वहां आ जाती है और अपनी जादुई शक्तियों से उस बूढ़ी औरत को मार डालती है और उससे वो नागमणि हासिल कर लेती है, जिससे वो सभी दस लड़कियां ठीक हो जाती हैं।
तुम कितनी अच्छी हो दीदी, आज तुमने हम सबकी जान बचा ली। मुझे माफ़ कर दो बहन, अब से मैं कोई गलत काम नहीं करूँगी और एक अच्छी टीचर बनकर दिखाऊँगी। तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया, यही मेरे लिए काफ़ी है। नयन तारा और तेजस्वी उन सब बच्चों को लेकर स्कूल आती हैं और उनके माता पिता को उन्हें सौंप देती हैं। साथ ही वो नागमणि की सहायता से उन सब बच्चों के दिमाग से नागिन वाली बात मिटा देती है। अब तेजस्वी सब बच्चों को बहुत प्यार करती है, साथ ही उन्हें अच्छी शिक्षा देती है।
अरे जाने मन जरा घूंघट तो उठाओ।
मनोहर की आज सुहाग रात है, इसलिए वो बहुत खुश है। उसकी शादी नहीं हो रही थी। बहुत मुश्किल से उसे एक लड़की मिली है। बिस्तर पर बैठते ही मनोहर ने लड़की का घूंघट उठा दिया और घूंघट उठाते ही मनोहर चौंक गया। उसने देखा कि घूंघट के नीचे कोई लड़की नहीं, बल्कि एक नागिन है।
अरे ये क्या? दूर हो जाओ मुझसे, दूर हो जाओ।
मनोहर कमरे से दौड़कर निकल गया।
नागिन नागिन, मेरे कमरे में नागिन है। क्या हुआ? क्या हुआ मनोहर, तुम दौड़ क्यों रहे हो? मेरे कमरे में नागिन है। कहा? चलो देखते हैं।
मनोहर के साथ वो आदमी कमरे में घुसा और देखा बिस्तर पर एक सुंदर सी लड़की बैठी हुई है।
कहाँ है नागिन? ये तो तुम्हारी बीवी है, लेकिन मैंने अभी अभी नागिन को देखा था। तुमने ज़रूर कोई सपना देखा होगा।
मनोहर ने और कुछ नहीं कहा और वो चुपचाप सो गया। उसने अपने आप को तसल्ली देने की बहुत कोशिश की।
हाँ मैंने ज़रूर कोई सपना देखा है, वरना ऐसा थोड़ी होता है।
मनोहर सो गया और उसकी बीवी हंसने लगी। हँसते हँसते वो सच में नागिन बन गई और खिड़की से निकल गई। आज से करीब सौ साल पहले बेला नागिन यहीं पर रहती थी। तब यहाँ घना जंगल हुआ करता था। बेला नागिन शांतनु नाम के इच्छाधारी नाग से प्यार करती थी और मनोहर पिछले जन्म में एक सपेरा हुआ करता था। वो पूरा दिन सांप ढूंढता फिरता था।
आज बस एक सांप मिल जाए, उसे बेचकर मैं घर चला जाऊँगा।
बहुत ढूँढने के बाद मनोहर को एक सांप मिला और वो चला गया। मनोहर से जंगल के सभी नाग और नागिन डरते थे। सारी नागिन अपने बच्चों को मनोहर के नाम से डराती थी। जल्दी जल्दी सो जा, नहीं तो मनोहर सपेरा आ जाएगा और तुझे उठाकर ले जाएगा। ये सुनकर सारे बच्चे डर भी जाते थे। ऐसे ही ज़िंदगी चल रही थी। बेला नागिन ने एक दिन शांतनु से कहा, शांतनु, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगे?
हाँ मैं भी तुमसे बहुत प्यार करता हूँ बेला, मैं सिर्फ़ तुमसे ही शादी करना चाहता हूँ।
शांतनु और बेला की प्रेम कहानी शुरू हो गई और कुछ ही दिनों में ये बात नाग और नागिनों के बीच में फैल गई। पता है, बेला और शांतनु का कुछ चल रहा है? हाँ मुझे पता है, कल ही उन लोगों को एक साथ देखा था मैंने। बेला ने अपने घर वालों को भी बता दिया और शांतनु ने अपने घर वालों को। सभी राज़ी हो गए। इतने में एक दिन दोपहर को अकेली बेला नागिन एक झील के किनारे गई। कुछ ही दिनों बाद मेरी शादी है। <laughs> मुझे तो सोचकर ही शर्म आ रही है।
बेला अपने ही मन में गुनगुनाती रही। इतने में वहाँ मनोहर सपेरा आ गया और उसने बेला नागिन को देख लिया। बेला बहुत खूबसूरत थी, इसीलिए पहली नज़र में मनोहर को बेला पसंद आ गई।
अरे वाह, कितनी सुंदर नागिन है। काश मेरी शादी ऐसी सुंदर लड़की से हो जाए। अरे मैं तो इसी से शादी कर सकता हूँ। मैं इससे शादी की बात करके देखता हूँ।
मनोहर बेला के सामने गया।
icchadhari naagin, तुम्हारा नाम क्या है?
मेरा नाम बेला नागिन है, लेकिन तुम कौन हो?
मैं मनोहर हूँ।
मनोहर, इसका मतलब तुम ही हो वो दुष्ट सपेरा?
दुष्ट? नहीं नहीं, मैं तो अच्छा आदमी हूँ। मैं तुमसे एक ज़रूरी बात करने आया हूँ।
हाँ बोलो।
तुम मुझे बहुत पसंद आ गई हो। क्या तुम मुझसे शादी करोगी?
ये सुनकर बेला नागिन ज़ोर से हंस पड़ी। <laughs> मैं और तुमसे शादी, एक नागिन और एक सपेरे की शादी। <laughs> बेला हंसती रही। मनोहर को बहुत बुरा लगा।
एक सपेरे को ठुकरा रही हो तुम, सोच लो।
मेरी शादी तय हो चुकी है शांतनु के साथ, तुम भागो यहाँ से। बेला ने मनोहर को भगा दिया। मनोहर बहुत गुस्सा हो गया।
मुझे ठुकरा दिया उस नागिन की बच्ची ने, उसकी इतनी हिम्मत। मुझे वही नागिन चाहिए, उसी के साथ मैं सुहागरात मनाऊँगा।
बहुत सोचने के बाद मनोहर ने एक प्लान बनाया।
शांतनु से उसकी शादी तय हुई है ना, मैं शांतनु को ही गायब कर दूँगा। <laughs>
उस रात शांतनु किसी दोस्त के घर गया हुआ था। दोस्त के घर से वो अपने घर लौट रहा था। रात हो गई थी और जंगल का रास्ता था। तभी उसे कहीं से बीन बजने की आवाज़ सुनाई दी।
ये ये बीन कहाँ से बज रहा है? आह आह, मेरा सर चकरा रहा है। आह।
शांतनु बेहोश हो गया और तभी वहाँ मनोहर आ गया। उसके हाथ में बीन थी।
अब शांतनु मेरे कब्जे में है। <laughs> अब क्या करोगी बेला नागिन?
मनोहर ने शांतनु को उठा लिया और वहाँ से चला गया। अगले दिन बेला शांतनु को ढूँढने लगी, लेकिन शांतनु कहीं पर नहीं मिला। क्या हो गया? शांतनु कहाँ चला गया? तब पीछे से मनोहर आया और कहने लगा,
शांतनु को ढूंढ रही हो क्या?
हाँ शांतनु मिल नहीं रहा है, कहीं तुमने तो कुछ
<laughs> शांतनु को मैंने अगवा किया है। अगर शांतनु को ज़िंदा देखना चाहती हो तो तुम्हें मुझसे शादी करनी होगी।
शैतान सपेरा! ये कहते हुए बेला मनोहर को डसने के लिए आगे बढ़ी।
मुझे मारने से शांतनु वापस नहीं आएगा। मुझसे शादी कर लो। सिर्फ़ मैं ही शांतनु को बचा सकता हूँ।
बेला के सामने और कोई रास्ता नहीं बचा। वो राज़ी हो गई, लेकिन उसने मनोहर को मारने का प्लान बना लिया। अगले ही दिन मनोहर से बेला की शादी हो गई और वादे के मुताबिक मनोहर ने शांतनु को छोड़ दिया और सुहागरात में बेला का घूंघट उठाते ही बेला ने मनोहर को डस लिया। मनोहर तड़पने लगा।
आह, आह, मुझे मार डाला तूने। याद रखना, मैं तेरे साथ सुहागरात नहीं मना पाया। जब तक तू मेरे साथ सुहागरात नहीं मनाएगी, तब तक तुझे मुक्ति नहीं मिलेगी।
ये बोलते हुए मनोहर ने बेला के ऊपर पाउडर जैसा कुछ फेंक दिया और बेला की मौत हो गई। मनोहर भी वहीं पर मर गया। बेला की आत्मा घूमती रही। सौ सालों बाद मनोहर का पुनर्जन्म हुआ, लेकिन पिछले जन्म में किए पापों की वजह से उसे शादी के लिए लड़की नहीं मिल रही थी। बेला की आत्मा को सब कुछ याद था, इसीलिए उसने मनोहर से शादी करने के लिए हाँ कर दी और मनोहर से शादी करके उसके साथ बेला ने सुहाग रात मनाई। उसके बाद बेला को मुक्ति मिल गई। शांतनु इतने दिनों से स्वर्ग में बेला का इंतज़ार कर रहा था। बेला शांतनु के पास गई।
बेला, तुम आ गई हो बेला।
हाँ शांतनु, आखिरकार हम दोनों मिल ही गए।
उस पार नहीं तो क्या हुआ? जीवन के इस पार हम दोनों हमेशा एक साथ रहेंगे।
इसके बाद से दोनों एक साथ रहने लगे और धरती पर मनोहर पागल हो गया। पिछले जन्म के पापों की सजा उसे इस जन्म में मिलने लगी। इसीलिए कहते हैं कि पाप कभी किसी का पीछा नहीं छोड़ते।